लेटेस्ट नियूस के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें पीरिता ने 25 अगस्ट से अपने माई के दूधाधारी मंदिर के पास मठपारा में आकर रह रही थी पीरिता एक सितंबर को सुबह अपने काम पर चली गई जिसके बाद नगर निगम में कारियरत पीरिता की मा ज्योती शर्मा भी घर से लगभग 10-15 बजे ताला लगाकर अपने काम पर चली गई थी जिसके बाद घर में कोई नहीं था पीरिता जब शाम 6-15 बजे काम से घर पहुँची और जब में गेट का ताला खोल कर वो अंदर गई तो उसने देखा की कमरे के बाहर लगा दरवाजे का कुंदा तुटा हुआ था और सामान बिखरा हुआ था पीरिता को जब आलमारी में रखा सोने चांदी के 13,50,000 के जेवरात और नगदी रकम नहीं दिखा तब उसने अग्यात आरोपियों के विरूद्ध थाना तिक्रापारा में रिपोर्ट दर्ज कराया इस चोरी की घटना को गंभीरता से लेते हुए पुलिस अधिक्षक प्रशान्त अगर्वाल ने थाना प्रभारी टिक्रापारा संजीव मिश्रा को अग्यात आरोपियों को खोज कर उन्हें गिरफतार करने के दिशा निर्देश दिये थे पुलिस अधिकारियों की टीम ने घटना स्थल के आसपास लगे CCTV के फुटेज निकल वाया जिसके बाद आरोपी की पहचान न्यू अर्विंद नगर पैंशन बाड़ा कोतवाली निवासी करन सेंद्रे के रूप में की गई करन सेंद्रे को पहले भी चोरी के लगभग आधा दर्जन मामलों में थाना कोतवाली से जेल ने हिरासत में लिया था आरोपी पुलिस की टीम को गुमराह करने की कोशिश कर रहा था उसके बाद पुलिस के कड़ाई से पुछताच में उसने अपने साथी अभिमन्यू नायकूर्फ मन्नू के साथ मिलकर चोरी की घटना को स्वीकार किया जिसके बाद पुलिस ने आरोपी अभिमन्यू नायकूर्फ मन्नू को भी पकड़ लिया दोनों आरोपियों के खिलाफ टिक्रापारा थाना में धारा 454, 380 भादवी का अपराध दर्ज किया गया है और कल दो आरोपियों के इसमें गिरस्तार किया गया है जिसमें एक आरोपियों का नाम करण सेंद्रे है और दूसरा अभी मन्यूनायक है इसमें अभीमन्यो नयक के किरफतारी उडीशा चेकी गई है और करण सेंद्रे पहले भी 5-6 मामलों में चोरी के मामलों में जेल में रह चुका है और आरोपियों से लगबख 26 तोला सोना और 16 तोला चांदी के जेवराद जूमला किंति लगबख 13 लाग रुपय का बरामत किया गया और आरोपियों का जेल भीजा जाना है करण सेंद्रे पहले भी 6 मामलों में जेल में रह चुका है चोरी के मामलों में नगदी इसमें देड़ 2,000 रुपे था जिसमें 1,000 रुपे रिकवर कर लिया गया है